नमस्ते मैं कंचन गुपता आजपुनह दोहा वली जो शी गोसाई तुलसी दास जी ने रची है उसमें भजन की महिमा का वर्नन करूंगी 126 नमबर दोहा में कहा है कि जल को मतने से अगर घी उत्पन हो जाए और बालू के पेरने से तेल निकल आवे अर्थात ऐसी दुरलब बातें भी अगर होने लगें तो भी बिना रामस्मरन के बिना हरी भजन के भव सागर को पार नहीं किया जा सकता ये सिध्धांत अटल है केवल रामभक्ती हरी भजन द्वारा ही इस संसार के दुखों से विमुक्ति मिलती है बारी मथे दृत होई बरू सिकता ते बरू तेल बिनु हरी भजन नभव तरिये ये सिध्धांत अपेल अब 127 नंबर का दोहा सुने हरी माया कृत दोश गुन बिनु हरी भजन न जाही भजिये राम सब कामत जी अस बिसार मन माही इसका अर्थ है कि शीहरी की माया के द्वारा रचे हुए दोश और गुन शीहरी भजन के बिना कभी नस्ट नहीं होते ये संसार एक माया जाल है और ये माया जाल अती सुन्दर है आकर्षित करता है परनतु संताप और दुख का घर है परनतु अरी भजन के बिना ये माया जाल कभी नहीं करता हम इस माया जाल के आकर्शन में स्वैम को एक पिंजरे में बंद कर लेते हैं हमें सब कामनाओं को त्याग कर शी राम जी का भजन करना चाहिए अब 128 नंबर का दोहा है जो चेतन कहें जड़ कहे जड़ी करे से चैतन्य अस समर्थ रुगुनात ही बजही जीवते धन्य इशर में इतनी शक्ति है शी राम जी में इतनी शक्ति है कि चेतन को जड़ कर देते हैं अर्थात प्राण मैं चीज को प्राण मैं वस्तु को पलक छपकते ही निर्जीव कर देते हैं जड़ को चेतन कर देते हैं शी राम जी इतने समर्थ हैं कि उनके लिए कुछ असंभव नहीं जो शी राम जी का भजन करते हैं वे धन्य हैं अब 139 नंबर का दोहा सुने शी रगुवीर प्रतापते सिंधु तरे पाशान ते मतिमंद जे रामत जी भजही जाई प्रभु आन हम सब जानते हैं कि जब समुद्र को लांगना था तो पत्थरों का पुल बनाया गया इतनी भारी शिलाओं को उठाना और समुद्र में पुल बनाना ऐसा दुरलब कारिय बानरों ने करके दिखाया और पत्थर तैर तैर कर समुद्र में अपना स्थान बनाने लगे और एक ना तूटने वाला पुल बना जो आज भी भारत एवं लंका के बीच हिंद महासागर में है और जब तक ये ब्रहमांड है श्रिष्टी है तब तक वे पुल कायम रहेगा क्योंकि वे राम जी की दृष्टी एवं कृपा से बना है राम जी की कृपा से प्रताब से वे पत्थर वे शिलाएं समुद्र में तर गई अगर पत्थर और शिलाएं तैर सकती हैं तो मनुष्य के लिए सब कुछ संभव होगा अगर राम जी की कृपा प्राप्त होगी हम क्यों भटक रहे हैं क्यों न इतना सरल मार्ग अपनाते जिसमें केवल राम कहते ही हमारे दुरलब कार्य सरल हो जाते हैं अब 130 नंबर का दोहा सुनें लव निमेश परमानु जुग बरस कलप सरचंड भज सिनामन ते ही राम कहें काल जा सुको दंड हे मन तु उन राम जी को क्यों नहीं बचता जिनको भजने से हमारा कल्यान है ये काल ये समय ये समय के सुक दुख वर्ष मास महीने युग तो राम जी के हाथों के धनुश बान हैं परमानु हैं युख वर्ष सब तो राम जी ने बनाया है अब 131 नंबर दोहा सुने तब लगी कुसल न जीव कहूं सपने हु मन विश राम जब लगी भजत न राम कहूं सोक धाम तजिकाम ऐसा ही एक दोहा राम चरित मानस में है जब अशोक वाटिका में दुखी सीता माता राम जी के वियोग में कहती हैं हनुमान जी को अपना दुख बताती हैं और राम जी को आकर हनुमान जी सीता की व्यथा बताती हैं सीता जी हर दुख को से सकती हैं परंतु राम के स्मरन के बिना नहीं जी सकती राम के वियोग में वे दुखी हैं के हनुमन्त विपति प्रभु सोई जब जब सुमिरन भजन न होई सीता जी ने हनुमान जी के हाथ राम जी को ये संदेश भेजा कि वे घड़ी वे पल वे समय सबसे अधिक दुखदाई होता है जब राम जी का स्मरन नहीं होता अब 132 नंबर का दोहा सुने बिन सत्संग नहरी कथा तेही बिन मोह नभाग मोह गए बिन राम पद होई नद्रड अनुराग इसमें सत्संग की महिमा बताई है अगर हम कोईले की खान में जाएंगे तो हमारे शरीर पर भी कालिक लगेगी सत्संग की महिमा तो सभी गुरुओं ने गुरु नानक जी ने अपने गुरु गरंद साहिब में सभी गुरुओं ने बताई कुछ भी हो मनुष्य का मन बदलते अच्छाई से बुराई की तरफ जाते देर नहीं लगती इसलिए सत्संग में आएं सुने और बिना सत्संग के इश्वर के लिलायन सुनने को नहीं मिलती सत्संग में ही इश्वर के कथा कलापों का वर्नन होता है द्रिश्टांतों द्वारा मनुष्य सुन के समझ के परिवर्तित हो जाता है भक्ती और ज्ञान की और अग्रसर होता है इसलिए बार बार राम लीला खेली जाती है क्योंकि इस संसार में चारों तरफ व्याधियां हैं बुरायां हैं नकारात्मक उर्जा है वो हमें कभी भी प्रभावित कर सकती है उनसे मुक्ति के लिए हमें बार बार सत्संग करना होगा बिना सत्संग के मुह नाश नहीं होता और बिना मुह के नाश के राम जी के चर्णों में द्रिड आसकती प्रेम ममता विश्वास नहीं होगा अब 133 नंबर का दोहा सुनें बिन बिसवास भक्ती नहीं तेह बिन द्रव ही न राम राम कृपा बिन सपने हूँ जीव न लह विश राम बिना राम कृपा के मनुष्य को शांती नहीं मिलती नित्रवस्था में भी मनुष्य बेचैन रहता है अशांत रहता है उद्विग्न रहता है दुकी रहता है दूस सपन से परिशान रहता है भगवान में शद्धा और विश्वास के बिना भक्ती नहीं हो सकती और बिना भक्ति, राम जी पिघलते नहीं, बिना भक्ति, राम जी की कृपा प्राप नहीं होती, और बिना राम कृपा के जीव को मनुष्य को कहीं सुख नहीं मिलता, स्वप्न में भी वो दुखी रहता है, आशा करती हूँ, आज की प्रस्तुती आपको अच्छी लगी कि कृपया मुझे सुनते रहें, सुनने के लिए आप सब का धन्यवाद, धन्यवाद